Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. एक महत्वपूर्ण सूचना बीपीएससी के द्वारा जारी की गई है। ये है अड़सठवीं combined preliminary competitive examination, exam date बारह दो दो हज़ार तेईस। ये फाइनल आंसर की, ये जनरल स्टडीज सभी सेट का, सभी सीरीज का यहाँ पर आंसर की, फाइनल आंसर की जारी किया गया है। यानी कि जैसे देखिएगा कि ये पहली बार बीपीएससी के इतिहास में हो रहा है कि सिर्फ प्रोविजनल आंसर की जारी किया जाता था, लेकिन इस बार जो है ये फाइनल आंसर की जारी किया गया है। इसी के आधार पर ओएमआर सीट की जांच की जाएगी और रिजल्ट तैयार किया जाएगा। इसमें आप लोग देख पा रहे हैं सभी किस क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन आया था, किसके ऑब्जेक्शन को स्वीकार किया गया है, किसके ऑब्जेक्शन को रिजेक्ट किया गया है, इन तमाम चीज़ों को आप देख सकते हैं। और किसमें किसी में किस क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का ऑब्जेक्शन नहीं आया है, इन तमाम चीज़ों को आप लोग इस फाइनल आंसर की में देख सकते हैं। या आप जिस पे ऑब्जेक्शन किए थे, जो आप दिए थे विचार, क्या उसको माना गया है या रिजेक्ट कर दिया गया है, इन तमाम चीज़ों को भी यहाँ रिमार्क्स में, रिमार्क्स कॉलम में आप स्वयं देख सकते हैं। यदि आप पांच क्वेश्चन में क्लेम डाले थे, ऑब्जेक्शन किए थे, तो पांचों का क्या रिजल्ट आया है ये रिमार्क्स कॉलम में आप देख सकते हैं। इस तरह से देख लीजिएगा, यानी series A, series B, series C, series D, ये चार ग्रुप में बांटा गया है। आप इसको देख सकते हैं कि किस क्वेश्चन में जो है ऑब्जेक्शन लिया गया है, किसमें नहीं ऑब्जेक्शन। जैसे देखिए ये नौ नंबर का क्वेश्चन है, नौ ऑब्जेक्शन रिसीव्ड, ये ग्रुप ए का, और बी में बयालीस, सी में पंचानवे और डी में एक सौ बत्तीस। तो no objection received, hence this provisional answer key is now final answer key. तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। और जिसमें ऑब्जेक्शन आया है, जैसे इसमें ऑब्जेक्शन आया था तो ऑब्जेक्शन रॉन्ग है, इसको जो है रिजेक्ट किया गया है। तो इस तरह से आप लोग यदि ऑब्जेक्शन डाले थे, उस आधार पर आप मिलान करके देख सकते हैं कि आपके जो ऑब्जेक्शन को माना गया है या नहीं माना गया है, या अब भी किसी तरह का आप लोगों को संदेह है तो आप लोग फिर शिकायत दर्ज कर सकते हैं। ये इसी के आधार पर जो है जो आपका ये ओएमआर सीट है उसकी जांच की जाएगी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात, ये पहले नहीं होता था। पहले प्रोविजनल आंसर की के बाद ऑब्जेक्शन लिया जाता था और ऑब्जेक्शन क्या सही हुआ, क्या नहीं हुआ, किसको माना गया, किसको रिजेक्ट किया गया, इन तमाम चीज़ों को की जानकारी हम लोगों को नहीं हो पाती थी। लेकिन ये पहली बार है कि इन तमाम चीज़ों के बारे में हम लोग जान पा रहे हैं, हमारे कौन सा ऑब्जेक्शन को स्वीकार किया गया है, कौन सा को रिजेक्ट कर दिया गया है, या फिर क्या जोड़ा गया है, क्या आधार माना गया है, उसका एक्सप्लेनेशन क्या है, इन तमाम चीज़ों को इस बार जो है हम लोग यहाँ देख पा रहे हैं प्रोविजनल आंसर की के, ये फाइनल आंसर की के थ्रू। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। जो भी अपडेट होगा मैं आपको सबसे पहले पहुंचाऊंगा। धन्यवाद।